जहमातादी दोस्तों कैसे आप सबी आशा करता हूं दोस्तों आप सबी अच्छे होंगे स्वस्थ होंगे मकर संकरान्ती के दिन ये चीज जरूर खाई जाती है और इस चीज को खाने के पीछे एक विशेश रीजन है वो मैं आपको बताता हूँ, सबसे पहले तो ये समझ लीजिए कि जोतिश शास्तर के अनुसार मकर संकरान्ती के दिन भगवान सूर नारायन मकर राची में प्रवेश करते हैं, इसलिए मकर संकरान्ती मनाई जाती है, इसके अलावा इस दिन खिचडी खाने का भी विशेश मह इतवे और खिचडी जरूर खाई जाती है, उसके पीछे का रिजन भी ये है कि खिचडी खाने से हमारे 9 के 9 ग्रह संतुलित होते हैं, 9 के 9 ग्रह अच्छा फल देते हैं और कोई ग्रह आपको अशुब फल भी दे रहा है तो वो भी ग्रह आपको शुब फल देना प्रदान कर देता है और आपका जीवन कल्यान में हो जाता है देखिए मैं ये तो नहीं कहूंगा कि सिर्फ आपने खिचड़ी खा ली तो सब कुछ ठीक हो गया देखिए कोई भी चीज हो आप चाहे किसी भी मंत्र का जब कर रहे हो कोई पूजा कर रहे हो कोई उपाए कर रहे हो कोई टोना कर रहे हो हर चीज अपने स्थान पर सही होती है यानि की आप कोई भी कर्म कर रहे हो अपने आपको सफल बनाने के लिए माल लीजिए आप धन प्राप्ति के लिए माता लक्षमी के मंतर का जप कर रहे हो और उस मंतर से आपको माता लक्षमी की कृपा मिल रही है उनकी उर्जा मिल रही है लेकिन अगर आप धन कमाने के लिए प्रयासी नहीं करोगे तो आपके पास धन आएगा कहां से यह चीज यहां पर भी लागू होती है अगर पर खिषड़ी खाते हैं तो आपके उपर नौग रहों की कृपा हो जाएगी लेकिन ऐसा तो नहीं होगा कि नौग रहे खुद आपके पास चल करके आएंगे और आपको धन संपधा प्रदान कर देंगे यष्वर रएवेभव प्रदान कर देंगे वो आपके उपर प्रसन्द राजी आपके ऊपर ऐएंगदम खुश्य माने हुए हैं लेकिन काम तो आपको करना पड़ेगा कोई भी चीज आप कर रहे हो मालो कहीं किसी वैक्ति को जाब प्राप्त करनी है उसके उपर नोग रहों की कृपई है लेकिन वह वैक्ति अगर ईंटरिव्यू देने ही नी जाएगा तो उसको जाब कहां से मिलेगी वह जाब के रिए प्रयास नी करेगा mejor नी भरेगा और एग्जाम नी देगा तो प्राप्त करते हैं लेकिन अगर हम ये सोचे कि हम मंत्र का जब करें ही ना और हमको सिद्धी प्राप्त हो जाए तो क्या ऐसा संभव है ऐसा बिलकुल भी संभव नहीं है हम साधना के लिए विदिविधान का पालन ना करें हम बैठे रहें और सिद्धी मिल जाए बैठे रहे सफलता मिल जाए तो ऐसा नहीं है सादक को भी सिद्धी प्राप्त करने के लिए साधना करनी पड़ती है इसलिए अगर आप भी अपने जीवन में सफल होना चाहते हैं तो उपायों के साथ में मंत्रों के साथ में जब के साथ में तब के साथ में वरत के साथ में आपको अपना कर्म नहीं छोड़ना है अपना कर्म आपको करते रहना है साथ में आपको पूजा पाठ उपाए मंत्र तंत्र भी करते रहना है इससे होता क्या है कि आपके मार्ग की जो बाधाएं हैं वो खतम हो जाती हैं समझ रहो जो बड़ी बड़ी बाधाएं आपके मार् घटना में निकल जाती है यह होता है इन सब चीजों का कार रहे और जो बाधा आ रही है छोटी मोटी बाधाएं तो खतम ही हो जाती है और जो बड़ी बाधाएं आने भी वाली है वो भी बहुत हलकी होकर के बहुत छोटी होकर के निकल जाती है इसलिए पूजा पाठ जब त आए और आपका जीवन सुखमे हो जाए तो खिचडी खाने का विशेश महत्वेब प्रातहकाल में सनान करके आप सभी लोग अपने घर में एकदम सफाई के साथ में शुद्धता के साथ में खिचडी बनाईए और खिचडी सभी लोग खाईए परिवार के लोग अगर आप दान कर सकते हैं खिचडी तो खिचडी दान करिये लोगों में बाटिये परसाद खिचडी का भगवान को भोग लगा करके सब में बाटिये और रौ मैटीरियल भी आप दे सकते हैं जैसे की चावल आप दान कर सकते हैं उड़त की डाल आप दान कर सकते हैं नमक गुड चीन भगवान आपके उपर भला करते हैं, देवता का अर्थ होता है कि जो हमको देते हैं, जो हमको प्रदान करते हैं, तो जब आप भी लोगों को देने लगोगे, आप जाहे वो आप ग्यान दो, आप धन दो, आप समान दो, आप वस्तू दो, देने से आपके अंदर देवता का भावा जाता है और देवता परिपूर्ण होते हैं तो आप भी परिपूर्ण होने लगते हो जब आपके अंदर देवता के गुण देवता के भावाने शुरू हो जाते हैं तो खिचडी खाईए और लोगों को खिलाईए नहीं खिला सकते तो रो मेटिरियल दान करिए एक कि की दाल शनी का कारक होथ है उड़की दाल खाने से सबγο को new record कि चंद्रमांë से जोड़ा जाता है तो चंद्रGER अच्छी होते हैं सब्जियां यां उसमें डलती है हल्दी उसमें डलती है सूर्र मंगल ये सभी ग्रह हमारे अच्छे होते हैं तो जो भी वस्तू हम ग्रहन कर रहे हैं खिचडी के रूप में, सबजियों के रूप में, फलों के रूप में उन सभी की स्थिती, उन सभी का connection किसी ना किसी ग्रह से होता है तो इसलिए हम जो कुछ भी खाते पीते हैं पहली बार आये हो तो सब्सक्राइब जरूर करना बेल आइकन जरूर दबाना वीडियो को लाइक करना शेयर करना मिलूंगा आप सभी से अगली वीडियो में जै मातारानी की